चर्चा है कि राजस्थान के लोकसभा चुनाव परिणाम इस बार पूरे देश को चौंकाएंगे। इसी के साथ दूसरी चर्चा है कि मिशन 25 का दावा कर रही बीजेपी को कांग्रेस ने आधी से ज्यादा सीटों पर कड़ी टक्कर दी है। शेखावाटी और मारवाड़ की कई सीटों पर कांग्रेस ने जीत के दावे किए हैं और बीजेपी ने स्वीकारा है कि कांग्रेस कुछ सीटों पर उनको डिफीट दे रही है। खैर, राजस्थान के इस फीडबैक ने पूरी कांग्रेस में जोश का संचार किया है। इसके साथ ही कांग्रेस के उन कद्दावर नेताओं के राजनीतिक भविष्य का फैसला भी होना है जिन्हें 4 जून के चुनाव परिणामों का नफा नुकसान भुगतना पड़ेगा। यूं तो रिजल्ट कांग्रेस के पक्ष में आए या खिलाफ में, चुनाव बाद प्रदेश कांग्रेस में अब बड़ा फेरबदल निश्चित माना जा रहा है। फेरबदल क्या होगा, कैसे होगा, इसी पर कयास लगाए जा रहे हैं। वैसे जो भी होगा बड़ा दिलचस्प होगा। दरअसल वो राजस्थान के दिन भुलाए नहीं जा सकते जब यहाँ की सियासत में पूर्व सीएम गहलोत और sachin pilot की अदावत के किस्से सुनाई दिया करते थे। चुनाव परिणाम से ठीक पहले एक बार फिर दोनों नेताओं की सियासत गर्मा गई है। गहलोत पायलट की सियासत के किस्से पहले जयपुर से दिल्ली तक थे, इस बार जयपुर से रायबरेली पहुंच गए हैं। गहलोत और पायलट के बीच सियासी मतभेद उभरने लगे हैं। इसकी शुरुआत इस बार sachin pilot ने की है। पायलट ने 25 सितंबर 2022 की घटना का जिक्र करते हुए गहलोत को घेरने का प्रयास किया है। दोनों नेताओं में सियासी वॉर छिड़ती नजर आ रही है और इसकी एक्चुअल शुरुआत माने तो पायलट के जालोर सिरोही चुनाव प्रचार नहीं जाने को लेकर पूछे सवाल से हुई है। पायलट ने कहा कि वैभव गहलोत के चुनाव प्रचार में पूर्व सीएम गहलोत ने उन्हें बुलाया ही नहीं। इस पलटवार, इस पर पलटवार करते हुए ashok gehlot ने कहा कि चुनाव में ऐसी बातों को मुद्दा नहीं बनाया जाना चाहिए, इससे प्रत्याशी को भी नुकसान उठाना पड़ सकता है। गहलोत ने कहा कि समय नहीं मिल सका, इसलिए वे पायलट को नहीं बुला सके, लेकिन वे चाहते तो प्रियंका गांधी की सभा में आ सकते थे। गहलोत ने यह भी कहा कि जयपुर ग्रामीण में अनिल चोपड़ा से उनके ओएसडी से संपर्क रहे थे, लेकिन उनको भी समय नहीं मिल पाया, वे जा नहीं सके। ऐसे में वे ऐसे कह दें कि मुझे बुलाया नहीं, यह भी गलत बात हो गई। खैर, दोनों नेताओं के बीच सियासी खींचतान एक बार फिर से शुरू हो चुकी है। चुनाव परिणाम के बाद अब पीसीसी चीफ के पद को लेकर चर्चाएं जारी हैं। इन दिनों दोनों नेता रायबरेली में नजर आ रहे हैं, अमेठी में नजर आ रहे हैं। ऐसे में जयपुर से दिल्ली की जगह रायबरेली तक राजस्थान कांग्रेस की सियासत और बड़े नेताओं के भविष्य को लेकर कयास लगाए जा रहे हैं।
चुनाव बाद क्या होगा, इस पर मीडिया में चर्चा है कि ashok gehlot प्रदेश अध्यक्ष पद नहीं चाहते हैं, लेकिन अब सवाल यह उठता है कि प्रदेश अध्यक्ष पद की रेस में इस बार दो नहीं, तीन नहीं, चार भी नहीं, बल्कि पांच पांच नाम सामने आ रहे हैं, तो कौन बनेगा प्रदेश अध्यक्ष? पहली बात तो यह कि मौजूदा पीसीसी चीफ गोविंद सिंह डोटासरा का यह दूसरा टर्म है, बेहतरीन काम कर रहे हैं, खूब मेहनत की है दोनों ही चुनाव में, विधानसभा चुनाव ले लें या लोकसभा चुनाव, खूब सारी रैलियां, जनसभाएं, दमदार भाषण दिए हैं। शेखावाटी से निकले डोटासरा का नाम इसीलिए केंद्र की सियासत तक चर्चाओं में रहा है। ऐसे में डोटासरा को बदला ही क्यों जाए, पूरा टर्म क्यों न करने दिया जाए। लेकिन चर्चा यह है कि लॉबिंग शुरू हो चुकी है। माना जा रहा है कि चुनाव परिणाम अगर कांग्रेस के पक्ष में रहे तो डोटासरा का कद बढ़ेगा और पद कंटिन्यू रहेगा। चुनाव में sachin pilot ने भी खूब मेहनत की है, रैलियां, जनसभाओं में जनता को कनेक्ट करने में सफल नजर आए हैं। ऐसे में उन्हें भी यह जिम्मेदारी फिर से मिल सकती है। लेकिन प्रदेश अध्यक्ष की कतार में कांग्रेस नेता रघु शर्मा भी खड़े हैं, वे गहलोत के काफ़ी करीबी बने हुए हैं। इसी के साथ हरीश चौधरी का भी नाम इस दौड़ में शामिल है। खैर, इन चर्चाओं पर भी पटाक्षेप होगा। पहले तो 4 जून का इंतजार है, लेकिन उससे पहले पायलट और गहलोत का सियासी वॉर उनकी परफॉर्मेंस को इफेक्ट न कर दे, क्योंकि दोनों नेताओं पर पार्टी को बहुत बड़ा भरोसा है। फिलहाल मुझे दीजिए इजाज़त। जनता दरबार के लिए जयपुर से विजय वर्मा।